हेलो एवरीवन, मैं हूं बलराम और आज हम डिस्कस करेंगे क्षेत्रीय दल और राष्ट्रीय दल के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को SUBSCRIBE करें। अगर आप क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हैं या सीबीएसई बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें, क्योंकि ये चैनल टोटली सोशल साइंस के लिए डेडिकेटेड है। दोस्तों, national political parties and state political parties, okay दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे political parties के बारे में। Political parties means a group of people come together and contest election and hold the power and form the government, that is called political party. Political party are mainly, uh, divided into two category. Number one, national political parties and state political parties. Okay, national political parties यानी कि राष्ट्रीय राजनीतिक दल और state political parties यानी कि क्षेत्रीय राजनीतिक दल। ठीक है, National political parties यानी कि राष्ट्रीय दल, राष्ट्रीय दल जिसका जनाधार पूरे देश में है, ठीक है, और क्षेत्रीय दल उसे हम कहेंगे जिसका जनाधार पूरे राष्ट्र यानी कि पूरे देश में ना हो, ना हो, यानी कि सिर्फ एक एरिया और कोई, अ, एक States में हो। लेकिन according to election commission of India, election commission of India के हिसाब से राष्ट्रीय दल यानी कि, अ, National political parties और State political parties का एक स्पेसिफिक डेफिनेशंस हैं, उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। According to election commission of India, if any political party secure six percent vote of total votes and wins at least, uh, two seats in a assembly elections, that is called a state political parties. ठीक है, अगर State political parties बनना है तो कम से कम सिक्स परसेंट वोट मिलना चाहिए, ठीक है, और कम से कम विधानसभा चुनाव में, आ, दो सीटें जीतना होगा, तो उस political party को State political parties का रिकॉग्नाइजेशन मिलेगा, यानी कि State political parties का दर्जा मिलेगा। ठीक है, National political party बनने के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए? At least six percent of vote of total votes, ठीक है, सिक्स परसेंट वोट मिलना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा कम से कम चार सीट जीतना चाहिए Lok Sabha या विधानसभा चुनाव में, और चार अलग-अलग राज्यों से ये सी-, सीटें जीतना होगा, ठीक है, तो उस political party को National political party का दर्जा मिलेगा। एग्जाम्पल के हिसाब से हम बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी यानी कि BJP, INC Indian National Congress, okay, NCP, Nationalist Congress Party, ये सब नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज का एग्जाम्पल है, ठीक है। और State Parties का एग्जाम्पल के हिसाब से देखेंगे तो बीजेडी, बीजू जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल, आरजेडी, समाजवादी पार्टी, ठीक है, तेलुगु देशम पार्टी, ये सब क्षेत्रीय दलों का उदाहरण है। तो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को LIKE करें, SHARE करें और अभी तक आपने अगर इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर दें ताकि हर अपडेट आपको मिलते रहे। धन्यवाद।